नमस्कार दोस्तो, स्वागत है आप सब का आज के क्लास में दोस्तो, आज का क्लास का हमार टॉपिक अफ डिसकुशन है हर्टलैंड एंड रिम्लैंड थियोरी नाँ, यह मॉडल्स का पार्ट है हमारे Human Geography की Sessions का, इसमें हम ढोग दो फियोरी डिसकेस करने वाल है हर्टलैंड फियोरी, जो के मैकिंदर भाइ्स आपके worry दिया गया था और दूसरा है, श्पाइकमें बाइस आपके दौआ है यह रिम लैंड फियोरी दिया गया था Now, Mackinder भाइस आपके theory में variations है, क्योंकि इन्होंने तीन टाइप में अलग-अलग theories दिया, एक theory इन्होंने 1904 में दिया था, दूसरा 1919 में जब World War already खतम हो चुका था, और तीसरा जब Second World War चल रहा था, 1943 के समय इन्होंने दिया था, right? तो इन्होंने 1904 में जो theory दिया, उसमें थोड़ा enhancement लाया, जब इन्होंने 1919 वाला theory दिया था, 1943 वाला theory दिया, तब उन्होंने उसका पुछले वाले theories में enhancement लाया था, right? तो उससे इन्होंने overall hurtland theory दिया था, जहाँ पर इनका मानना था, देट दुनिया का एक portion है, है ना, जिसको कहते है hurtland, right? और वो hurtland काफी जादा importance है, मतलब अगर hurtland में किसी कोई गर powerful जो देश है, right? वो अगर चाहे तो पूरा दुनिया में rule कर सकता है, अगर इन कैसे करता है, चलो एक एक करके discuss करता है, don't worry about it, और दूसरा जो theory था, rimland theory, spikeman भाई साब के दुआरा rimland theory दिया गया था, इनके mackinder भाई साब के दुआर जो inner crescent जो assume किया गया था, वही inner crescent, rimland theory में spikeman भाई hurtland theory में जो mackinder भाई साबने hurtland को as a main region माना था, actually mean that is not a main region, right, but this area surrounding it, that is European, क्या ये वाला part, आपका जाके South Asia, South East Asia वाला region, Eastern China वाला region, ये main part बनाता है, और ये सिर्फ continental part ही नहीं, बलकि ये जो oceanic part है ना, ये भी इस rimland के अंडर आता है, right, Now, इसको और भी सरल बनाने के लिए मैंने आपको कुछ infographics include किये हैं, जैसे आपको ने cycle दो चलाया होगा, cycles में ये चक्का होता है, na cycle का, देखो cycle के चक्का में ये spoke है, right, spoke है और ये वाला side वाला जो है, इसको rim कहा जाता है, पता है ना, ये spoke, इसको rim है, तो देखो rimland मतलब ये आजूबाजू वाला area, है ना, अच्छा, इसको और भी अच्छे तरीके समझाता हूँ, don't worry about it, देखो, ये जो है ना, ये भी देखो एक cycle है, ठीक है, ये rim है, और देखो cycle के बीच में मैंने एक heart बनाया है, उससे पता है मैं क्या बताना चाहता हूँ इससे, इससे मैं कौन रिजन रहता है, वो जो में रिजन, जैसे इंडिया का heart कौन से है, दिल्ली, right, क्योंकि दिल्ली जो है, that is the main focus, मैं ये नहीं भूल रहा हूँ that दिल्ली जो है, geographically middle में लाई कर रहा है, no, I'm not telling that, but कही ना कही दिल्ली देश का दिल है, right, तो वही चीज बोला गया, यहा आपको समझाने के लिए बोल रहा हूँ है, जिससे आपको थोड़ा और भी जाद विजुलाइसेशन हो सके, right, और उसके आजू-आजू वाले जो रिम पोर्शन है, उसको यहाँ पर यह वाले रिम पोर्शन को importance नहीं दिया गया है, but Spikeman भाईस हमने इस रिम पोर्शन को भ इसके related description में दिया हुआ है, आपको Google Play Store से Smart Rankers आपको download करना पड़ेगा और further आप इसका subscription attain कर सकते हो, right, तो चलिए, शुरुआत करते हैं में, Heartland Theory में आ जाता है, Heartland Theory दिया गया था, Mackinder भाई सहाब के द्वारा, 1904 में दिया गया था, जैसे मैंने पहले ही बोला था, यह British geographer और जो आपका Spikeman थे, वो थे आपका जाके USA के geographer, तो इनके, इनोंने basically political world को analyze करने की गोशिच की, इनोंने देखा था, दुनिया भड में politics कैसे basically prevail कर रही है, इनको देखो, इनका पूरा नाम था basically Sir Halford John Mackinder, इनको कहा जाता है, founding father of geopolitics and geostrategy भी इनको कहा जाता है, now, क्योंकि मै इनको कहा जाता है, तो इनका भी जो भी way of outlook था ना, way of outlook towards the geopolitics, क्योंकि देखो, ये तो geopolitical theory ही ना था, क्योंकि इसके आदार पर ये political pattern of world को दुनिया के सामने present करना चाते थे, but इनका जो अप्रोस था ना, वो British point of view से इनोंने अप्रोस दिया था, जिसके आदार पर इनोंने बोला था, तर देखो भाया, दुनिया भर में जो political history हो है, जो exist कर रहा है, वो कही ना कही struggle है between the land power and sea power, right, जो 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 देश land में dominate करते हैं, और जिन जिन के पास sea का दबदबा है, उनके बीच में कही ना कही दुनिया भर में struggle चल रही है, जिसमें, अगर ये लड़ाई बाई चांस land power और sea power के बीच में, तो जो जीता है, वो जीता है land power, that is continental power जो है, वो जीता है, और इसी को proper तरीके से analyze करने के लिए इनोंने अपने तीन theories दिये थे, 1904, 1919 और 1943 में, 1904 में इनोंने पाइवट एरिया का theory दिया, जिसको modify करके, 1919 में इनोंने हर्ट लैंड का concept दि जिसमें इनोंने clearly बोला, दर देखो भईया, इससे पहले जो अभी तक जो दुनिया का politics exist कर रहा था, वो था kind of ethnocentric, ethnocentric बोले तो जैसे अगर सोचो, आगर आप सिर्फ England को ही consider करके एक पूरा दुनिया का geopolitics को consider करना चाहते हो, वो हुआ ethnocentric, that is, या तो कोई एक particular country को focus करके या तो कोई particular region को focus करके, but इन्होंने जो है, उस चीज को geocentric में convert करने की कोशिश की, geocentric मतलब आप सिर्फ एक ही देश को consider, मत करो, बट की पूरा दुनिया में जो भी चीज हो रही है, उसके आधार पर कही ना कहीं चीजे चेंज हो रही है, मतलब हम इसको system analysis के concept में बोल सक सब कुछ as a system काम करता है, अचा अब अगर दिमाग भी ले लो तो दिमाग के अंदर में भी, दिमाग को ही अगर एक system मान लो तो उसके अंदर भी, you know, various tissues है, red blood cells है, जो भी है, fat है, कुछ भी है, वो अपना काम कर रहा है, आपका kidney भी अपना system माना के काम कर रहा है, अपना liver होने भी कही न कई अपने इस heartland theory के आधार पर बोला, देखो भाया, यह पूरा जो है न, interrelated चीज है, फिनॉमिना है, जो क्या exist कर रही है, और geopolitics भी जो है, हमारे दुनिया का वो कही न कई interrelated ही है, जिसके आधार पर इनोंने, of course, यह heartland जो है, उसको सबसे 1904 वाले classification में इन inner crescent, outer crescent का भी concept दिया, चलो करके देखते हैं, but इनोंने clearly यह भी बोला था, देखो भाया, यह heartland है, जो भी heartland जिसको इनोंने main actually region consider किया, इनोंने यह वाला, देखो भाया, यह ऐसा एक region है, जहाँ पर पूरा जो दुनिया का power है, वो originate होता है, और इस heartland को surround किया गया है, from different region, भाया, fortress location, F-O-R-T-R-E-S, fortress location, fortress location, fortress location कैसे हो गया, भाया, देखो, कैसे हो गया, बता रहा हूँ, fortress location मतलब ऐसा location, जैसे आपका खड़े हो, right, या फिर आपका घर हुआ, और चारो तरफ से आपका पहाड है, right, तो obvious सा बात है, that आपके जो दुश्मन है, आपको attack नहीं क यह देखो, जैसे इसको अगर आप Heartland मानते हो, इसका उपर वाला क्या, Arctic Ocean है, अब Arctic Ocean तो freeze रहता है, है ना, तो North, of course, यहाँ से कौन आएगा आपको attack करने, ठीक है, यह तो खेर आपको बजगे, Northwest region में देखो, यहाँ पर Baltic Sea है, और यहाँ पर आपका जाके, क्या बोलता है Black Sea है, जिसको अगर आप different कर सकते हो, अगर आप चाहो तो, राइट, वैसे यहाँ पर West में कार्पतियन mountains है, Southwest में आपको यहाँ पर देखो, अफगानिस्तान और इरान का प्लेटिव है इस region में, राइट, उसके बाद यहाँ पर देखो, पाकिस्तान region में हिंदुकूश mountain है है ना, उसके बाद अलताईशान, त्यानशान, है ना, इधर जो है, आपका काफी जादा रग टोपोग्राफी है, जिसको पार करना मुश्किल है, तो कहीं ना कहीं, यह देखो, चारो तरफ से जो एक fortress location इस हर्ट लेंड को provide कर रहा है, और जो खुला एरिया है, वो यह वा है, और क्योंकि यह resource rich region है, इसलिए अगर यह चाहे, तो future में आजू आजू वाले region में कबजा कर सकता है, आजू आजू region बोले तो European region में भी, Middle East region में भी, और Far East region में भी अगर चाहे, तो यह अपना दबदमा बना सकता है, और साथी साथ इनोंने एक अलग भी concept दिया, world island का world island मतलब, यह जो देखो, यह main heartland तो है ही, यह main आजू आजू वाले region तो आपका inner crescent में लिया, यह तो है ही, बट साथी साथ इस Africa को भी इसमें include किया, यह हुआ world island region, अब यह पूरा world island region में जो है न दोस्तों, यहाँ पर देखिया, around आपका land area wise अगर देख लीजेगा, तो इनिया को अगर 8 population division में divide करो, तो around 7 population तो आपको यही पर मिलेगा, 7-8 population आपको इस region में ही मिलेगा, है ना, तो ऐसे basically इन्होंने इस world इसको भी divide किया, और further land mass में इन्होंने include किया, तो देखो भाईया, यह एक inner marginal, या फिर inner crescent मोल सकते हैं हम इसको, यह ता heartland, right, heartland के आजू बजु वाला जो region है यह वाला, इसको इन्होंने inner crescent पाना, ठीक है, इसमें Europe तो आही रहा है, देखे तो, Europe आ रहा है, इंडिया वाला region आ रहा है, South East India आ रहा है, चाइना वाला region आ गया, आ गया, है ना, यहाँ पर outlying island है, that is, यहाँ पर एक आपका जाके England है, और एक इधर Japan है, यह जो है, इस crescent में ही आता है, बट इसके out, है ना, दूसरा secondary heartland, जिसमें इन्होंने sub-saharan Africa को considered किया, ध्यान देजेगा, यह वाला ऐसा region है, जहाँ पर आपको properly channelized drainage भी मिलेंगे, और यह वाला जो है न, यह वाला जो region, मतलब आपका जाके secondary heartland, sub-saharan Africa का, ठीक है, इ है न, जिसमें North America, South America, Australia, यह तीनों यहाँ पर properly आता है, अब इनका जो overall theory है, पूरा है न, उनका theory का basis ही है, environmental determinism, क्योंकि इनका यह मानना था, देखो, geopolitics जो determine होता है, वह वहाँ के physical locations, क्योंकि Fortress location बोला था न, जी, है न, वही चीज़, so what determinism के आदर पर ही यह हुआ था, इसका जो है, further अपना भी significance इन्होंने दिया, पिवर्ट एरिया का भी, that is यह वाला, जो पहला 1904 वाले classification में, जो इन्होंने पिवर्ट एरिया, या फिर 1919 वाले classification में, जो इन्होंने हर्ट लैंड इसको बोला, इन्होंने बोला, तर देखो भईया, यह resource rich region है, है न, आपको agriculture culture resource भी है, industrial resources भी है, और अगर इसका eastern portion को छोड़ दे, तो western portion में आपको connectivity भी proper मिलेगी, और plain areas भी exist करते हैं, और यह कहीं न, कहीं connect किया गया है, by this Europe, through this eastern European corridor, है न, और इसका fortress location जो है, क्योंकि, of course, चारों तरफ से जैसे मैंने बोला, गिरा हुआ है, है न, वैसे, यहाँ पे से इस दोनों रीजन को भी different कर सकतो, नहीं तो और बजगिया कौन सा रीजन, यह वाला रीजन, that is eastern European corridor वाला रीजन, जो क्या connect करता है, Heartland को आपका जाके, you know, main, आपका island के साथ, ठीक है, तो उसी के आधार पर, इनोंने अपने theories रखे, इनके theories के आधार पर, इनके आधार या फिर continental power ही, इसमें dominate करता है, right, और private area जो है, उसके पास resource तो है, देखो, यह private area जैसे मुलना मुला, industrial resource, agricultural resource तो है, क्योंकि यह resource region, rich region है, तो इसके capacity है, that future में यह, आपका जाके, Europe, या फिर Middle East region, या फिर Far East region को, अगर चाहे तो conquer कर सकता है, जिससे यह inner और outer crescent, यह पूरा इसना वाला resources इसको आ गया, तो आराम से ही और यह आजू आजू वाले region को भी attack करके जीच सकता है, है ना, और यह further outer crescent, जिसमें America, that is North America, South America, Australia वाले region को भी यह आराम से capture कर सकता है, इसलिए, अब क्योंकि मैंने बोला ना, यह England वाले थे, मन्दब, Mackinder भाई सा, है ना, तो यह तो चाहेंगे ही न, इनका country at least safe रहे है, तो obviously इन्होंने बोला, ठीक है, देखो, यह future में हो सकता है, इंग्लेंड के ओपर भी attack करें, तो अभी जहां तक देखा जा रहा था यह वाला region जो के Soviet Union का था, उसके पास उतना ज़्यादा पावरफुल नहीं था, बट इन्हों इन्होंने बोला, जपान या फिर चाइना के अंडर, अगर चाइना अगर इनको कॉंकर कर ले, जो क्या उनको बहुत कम probability माना, क्योंकि इनका ऐसा माना था, देखो भी यह तो आपका जाके, आपका जाके क्या बोल सकता है, मतलब, देखो, यह बिटिश थे, तो obviously इन्होंन चाइना के अंडर यह conquer हो जाए, तो अगर ऐसा हुआ, तो तब तो fear automatically और भी आमारे उपर खत्रा मंदा आ रहा है, आराम से यह अटाक कर सकता है, तो इसलिए उन्होंने solution दिया, ठीक है, देखो, जर्मानी और अभी जो USSR है, इसके बीच में कोई buffer state बना दो बीच में, ठीक यह था उनका Heartland का concept, बट बाद में उन्होंने 1919 में जब First World War हुआ, था भी इन्होंने इस पाइवर्ट एरिया को redefine करके Heartland theory दिया, ठीक है, क्यों, क्यों दिया, ना, इसलिए दिया, क्योंकि World War I के दुआरा समय देखा गया था, जब बिटिश जो है ना, यहां से आपका Baltic Sea के थ्रू attack करना चाह रहे थी, यह फिर Black Sea के थ्रू attack करना चाह रहे थी, तो Germany इसको रोग दिया था, Germany ने, in fact, Germany ना पता है, यहां पर जो Baltic Sea में, Sea Mines भी बिचा दिये थे, है ना, इसलिए तब यह पता चला, बले ही, आपका Britain Sea Power है, बट स्टिल, Sea Power का जो दब-दबा है न एक extensive area cover करती है, बट स्टिल, उनका जो दब-दबा है, वो काफी ज़्यादा कम है, है ना, और उसको बढ़ाने की future में जरूरत है, और साथी साथ, उन्होंने, इसलिए, यही reasons है, देट उन्होंने redefine किया था, यह पाइवट एरिया को, और इन्होंने बोला, देखो बहिया इससे तो काम नहीं चलने वाला, मतलब अभी जो main focus center है, वो इन region को भी include करता है, पहले यह पाइवट जो एरिया था ना, इसको और भी बढ़ा दिया इन्होंने, और यह वाला region, Baltic Sea वाला region और Black Sea वाला region को भी include कर दिया, ठीक है, और जब इसको include किया, तब यहाँ बन गया Heartland, समझ रो बात, समझ रो, और बट अभी भी लेकिन यह वाला Eastern Gate में यही emphasis था, क्योंकि ultimately connectivity लेकिन Heartland का आपका जाके Eastern Gate से ही था, इसलिए इन्होंने finally conclude किया, देखो बहिया, Eastern Gate जो है, जिससे connectivity है, यही एक मात्र रीजन है, only key to control Heartland, है ना, मतलब, अगर आपका land power है, और if you want to dominate the world, then आपको Eastern Europe वाला region, जहां से यह जो Eastern Gate है रहता है, जो कि आपका जाके Heartland से connect करता है, उसको आपको जीतना पड़ेगा, अगर आपने जीत लिया, जो जिसने Eastern Europe जीत लिया, वो कमांड करेगा Heartland को, और जो Heartland को कमांड करेगा, वो World Island को कमांड करेगा, मतलब, आपने इस रिजन में कमांड हो गया, तो आप आराम से इस पूरा Heartland में आप कबजा कर सकते हो, या फिर कमांड कर सकते हो, अगर आपने यह पूरा रिजन में कमांड कर लिया, तो ओवियस सा बात है, यह World Island जो है जहां पर Eurasia, that is Europe plus Asia, और Africa लाई करती है, इस पूरा को में आप अच्छा है, तो वो जो World Island को रूल कर रहा है, वो World को भी रूल कर सकता है, समझ रहो बात, यह चीज जो है, इनको द्वारा 1919 वाले क्लासिफिकेशन में दी गई थी, अब 1943 वाले क्लासिफिकेशन आता है, जिसमें, देखो, 1904 वाले क्लासिफिकेशन में इन्होंने पाइव जब World War चल रहा था, तो उन्होंने, you know, Heartland को मोडिफाई करने ही कुछ गी, that is, देखो, अभी तक जो था न, आप अगर यहां पर अटाक करोगे, तो यहीं से अटाक करना पड़ेगा, but actually तो दुनिया गोल है, यहां पे न, हमने दिख रहा है, that USA, Russia, बहुत दूर है, but actually उन्होंने बोला, तो देखो भईया, यह जो Heartland है, यह वाला Eastern वाला portion जो है, Russia के Eastern वाला यह वाला portion, इसको हम लोग Linaland इन्होंने बोला, जहां का Economic Importance काफी जादा लेस है, और इसको exclude कर दिया Heartland से, ठीक है, तो Heartland यह वाला चीज बचा, दिख रहा है, समझ पाड़े हो, है यह भी जो रशिया जो है, धीरी-दीर अपना garrison बना रहा था, that is, अपना military मजबूत कर रहा था, तो obvious हावात है, यह भी छक्त हो रहा है, और साती साथ अगर Western European और Eastern USA वाला region देख लोगे, इसको अगर मिला दो, तो यह लोग मिल कर कहीना के Midland Basin बना सकते हैं, जो क्या आ और यह जो है, और यह जो है, as a buffer kind of state, आप यह बोल सकते हो, राइट, वो चीज जो है, इन्होंने अपने theories में रखा था, है ना, और सवाल होता है, यह क्या बोलता है, Midland Basin को इन्होंने, सबको एक क्यों माना, क्योंकि कहीं ना कहीं इन्होंने देखा था, देखो भया, इन्क्रीज हो रहा था, जो क्या, इन देशों में काफी जाधा dominant था, इसी लिए इन्होंने, इस theory के आदार पर, emergence बताया, हर्ट लैंड का तो बताया ही, माफ करना दोस्तो, मिड्लेंड का भी emergence बताया, और कहीं न कहीं इस दोनों superpower का emergence कैसे बताया, देखो, emergence of heartland में उन्होंने कहा, पहले जो हम लोगोंने क्या discuss किया था, that heartland, अगर हो सकता, अगर चाहे तो power का focus बन सकता है, अगर ये वाला heartland अगर Russia के साथ alliance बना ले, या फिर अगर China या फिर Japan जो है, वो उसके अंडर में ही आ जाए, तो, but Spikeman ने, sorry, Mackinder भाई साब ने clearly बोल दिया था, that ये वाला तो probability हो नहीं सकता, right, तो सही वाला पहले जो main probability है, वो ये हो सकता, that Germany के साथ ये alliance बना ले, alright, और देखो, ये तो पहले हम लोगोंने माना था, है न, जो क्या हुआ ने, क्योंकि अगर World War 2 देख लो, वहाँ पर Germany का बहुत खस्ता हलत हो गया था, बहुत ही जादा खस्ता हलत हो गया था, right, और meanwhile, ये Russia ने भी वो चीज़ देख लिया था, तो उसने अपना garrison, जो है न, काफी जादा, बहुत strong army बनाने की कोशिश की, right और क्योंकि Germany भी weak पर रहा था, तो automatically ये दिख रहा था, that Russia का जो है न, वो उभर रहा है, ध्यान दीजेगा, पहले ऐसा लगा था, that Germany के साथ वो मिलकर करेगा, but क्योंकि Germany जादा टिका नहीं, right, और Second World War में भी उसका performance उतना खड़ाब दिख रहा था, तो इसलिए ये clearly यहाँ power vacuum जो है, आपका जाके power center में convert हो गया था, right, तो ये रहा, emergence of hurtland, ऐसे hurtland जो है, देरे-देरे emerge कर रहा था, alright, दूसरा है, emergence of midland, मतलब midland मतलब ये वाला region, Eastern USA, Western Europe, वाला पूरा region, right, ये आप बोल सकते है, that overall, क्योंकि developmental parameters similar थे, इसलिए industrial और military strength अगर देख लीजेगा, इस region का overalls अच्छा था, right, और इनका जो भी power combinedly बन रहा था, वो clearly ऐसा जरूर दिख रहा था, ये अगर combinedly hurtland से अगर लडाई करे, तो obvious सा बात है, ये उसको tackle at least कर सकता है, मतलब कही न कहीं, emergence हो रहा था, दो बड़ा-बड़ा superpowers का, एक था hurtland, जो के predominantly, you know, USSR के द्वारा च major role था लेकिन, right, और ये देखो, ये वाला region, या फिर hurtland वाला region, ये चारो तरफ से किसके द्वारा घिरा हुआ था, एक wilderness, जो के ये योलो में बताया गया है, और ये hatching lines जो में बना रहा हो, right, और ये जो zone है न, इसको इनो ने कहा, Macander भाई समने, तो ये तो zone of inactivity है, या को, you know, ताक में रखकर आपका जाकर रशिया और ये से लड़ाई कर रही थी, cold war के समय, होड़ा था न, तो ये तो zone of activity न हुआ, kind of, बाद में, बट इसके साथ साथ और भी बहुत सारे criticism आते हैं, जैसे, इनो ने बोला था, that hurtland जो है, वो region है, relative disadvantages का, क्यों, क्योंकि वहाँ पर climate, terrain उतने जादा proper, conducive नहीं है, तो यहाँ पर आपने decides करते हो, that क्या, सिर्फ climate और सिर्फ terrain ही decide कर सकते हैं, that कोई region relatively advantages हो गया, or disadvantages, ऐसा तो नहीं हो सकता है, अगर कोई region छोटा है, या फिर, you know, उतना जादा उसका climate, terrain अच्छा नहीं भी है, तो भी, अगर वो science and technology में ब सकता है, right, दूसरा का criticism आप बोल सकते हो, that इन्होंने जो power potential है, उसको geographical area से equate किया था, right, that just, almost, क्योंकि देखो, इस region में geographical area भी जादा है, तो obviously resources भी जादा है, तो उसलिए इसका power potential इन्होंने जादा माना, but क्या ऐसा है, अभी के जमाने में क्या, power potential आप science, जिस region में science and technology ज जादा developed है, यही सब को हम मान सकते हैं, और ऐसे ही बहुत सारे criticism है, और यह जो मैंने पूरा पढ़ाया है, इस चीज को और भी enhanced तरीके से पढ़ाया गया है, दोस्तों, अगर आप geography smart classes को join करते हैं, right, again, वहाँ पे बहुत ही proper तरीके से enhanced way में समझाया गया है, यह तो मैं ensure कर सकता है, political determinism, क्योंकि देखो, starting में ही न बूला था, यह कही न, deterministic philosophy है, मतलब, इनका यह मना था, that land power और sea power के बीच में जभी भी जगडा होता है, right, तो कही न, कहीं, वह region का political fortune है, वो decide करता है, but actually मैं अगर देख लिजेगा, कोई region का political fortune जो है, वो decide होता है, by different factors, that is, उसमें physical factors भी आजाता है, social factors भी आजाता है, economic factors भी आजाता है, और cultural factors भी आजाता है, in fact, अगर in reality देख लोगे, heartland जो बोला था न, that यह fortress से गी रहा हो, but क्या, यह fortress आपको दिख रहा है, जी, है न, अबने, fortress तो चलो है भी, but still, fortress मतलब क्या, अगर आप इस region में हो, चारों तरफ स criticize का निर्मान हो चुका है, भाई, तो यह fortress जो आप बोल रहो, that fortress location है, तो relatively advantageous sections है, ऐसा बिलकुल नहीं है, right, तो यहीं पर आप इसको criticize कर सकते हो, right, इसके बाद माना गया, that heartland जो है, rich बोला गया था, but in reality, अगर agriculture और industrial अगर देख लीजेगा, development वो western part of urals में ही हमें जाए तर देखने को मिलता है, तो यह as such अगर पूरा हम heartland को लेकर decide कर रहे है, that यह resource rich है, तो ऐसा बिलकुल नहीं है, right, यह सब बहुत सारे criticism points है, जो कि आप यहाँ पर दे सकते हो, तो इसी के साथ यह heartland theory क्या है, वो तो आपने proper तरीके से समझ ले होंगे, right, मतलब main heart को focus कर रह अभी यहाँ पर यह zone को माना गया था, zone of inactivity, ध्यान दिजेगा, है न, बट अभी वही चीज जो ही है न, इस region को, जिसको zone of inactivity माना गया, उसको rimland theory में zone of actual activity माना गया था, है न, और यह rimland theory दिया भी गया था, Nicholas John Spikeman, जो कि एक American political scientist थे, right, ध्यान दिजेगा, इन्होंने जो अपना theory दिया था, it was absolutely opposition to Mackinder का हर्ट लैंड theory, और इन्होंने अपने theory को proper तरीके से, अपने book Geography of Peace में enhanced तरीके से लिखा था, जहाँ पर इनका जो interpretation था, हर्ट लैंड का और rimland का, वो बिलकुल अलग-अलग था, and if you compare it with the Mackinder's theory, क्यों, क्योंकि Mackinder's theory में हर्ट लैंड को activity है, और ध्यान देना, यहाँ पर आपको सिर्फ continent वाला पार्ट ही नहीं, बलकि ocean वाला पार्ट भी यहाँ पर include किया गया है, समझ रहो, और यह जो भी, क्योंकि यह, of course, American थे तो, of course, इनका जो बोलने का तरीका था, या फिर interpretation का तरीका, वो कहीं ना कहीं आप बोल सकता है that American point of view से था, और, of course, यह भी deterministic theory था, जहाँ पर क्योंकि माना गया that land और sea इसका दोनों का तवज्य है, तो इसलिए यहाँ पर यह भी बोला गया that, देखो भाईया, maritime mobility जो नहीं, यह key factor है, है ना, और पिछले बार, that is, Mackinder भाई साब ने जो Heartland theory में, Heartland को important माना था, बट इ industrialization भी अगर देख लिएगा, तो ज़्यादा ऐसस नहीं है, सिर्फ Urals के, जो western part है, उसी region में थोड़ा मोड़ा industrialization है, और यह उतना resource rich region भी as such नहीं है, इसलिए इन्होंने अपना theory रखा, Rimland theory, जहाँ पर, इन्होंने बोला that, देखो भाईया, Rimland has far more resources, in fact, मतलब यह Heartland जो है जितना इस Rimland region में है, right, resource तो देख लिए जब बहुत ज़्यादा है, आप देख लिए, जह ना, देखिए, main resource क्या है, तेल भाई, है ना, इस region में तेल है, है ना, और भी बहुत region में तेल है, देखो South China सी में जो, China जो दब-दबा मना रहा है, क्यों, इस तेल के खोज के ल ने ही governed किया, relationship between the new world and old world, old world में इनोंने European nations को बोला, जहां जिस ने, you know, new world को discover किया, जैसे देखो Portuguese ने ही इंडिया को discover किया, South America में ये गया, Britishers जो है, USA में गया, Britishers जो है, Australia में गया, right, तो इनोंने ही ने discover किया, इसलिए इनोंने माना, that from the past, sea power ने जो है, कही ना, कही बहु Rimland को control करेगा incoming future, मतलब अगर इस region में किसी के पास अगर सिर्फ land power है, या फिर सिर्फ sea power है, तो आप rely नहीं कर सकते हो, इसलिए आप देख रहे हो ना, China या फिर India देख लो, land power में कितना खर्चा कर रही है, sea power में कितना खर्चा कर रही है, वैसे India भी कर रही है, मतलब कही न इस region को control करेगा, है ना, इसलिए जो है, बहुत जादा, you know, competition है इस region में, है ना, तो देखो, मैं पता दे रहा हो कैसे competition है, बट उससे पहले यह मैं यह बता दे रहा हो, इनो ने जो बोला था, जो इस Rimland वाले portion में राज करेगा, वो पूरा Eurasia, that is, Euro plus Asia में राज करेगा, औ समस्दो, और यही Heartland वाले थिरी में बोला गया था, that जो Eastern Europe में राज करेगा, वो आपका जाके Heartland को राज करेगा, जो Heartland में राज करेगा, वो आपका जाके World Island में राज करेगा, जो World Island में, वो World में, है ना, और वही चीज similarly, कही ना कही यहाँ पर भी similar kind of theory दिये गया थे, right अब बट इस थेोरी के criticism भी तो आते है ना और वो criticism क्या थे इन्होंने equate again वही same criticism लिख सकतो power potential को geographical area से इन्होंने भी equate करने को चाहा है ना बट actually में सब समय ऐसा नहीं होता कही science and technology भी बहुत matter करता है इसा भी हो सकता है देट कल को यहां का एक छोटा सा country यह नो बहुत जादा technologically rich हो जाए है ना मंद मझे इसा बोल रहा हूं है ना ऐसा है नी बठा हो सकता है ना तो क्यू ना अब इस्राइली देखनो कितना चोटा देश है कितना geographical disadvantageous regions में है पर स्टिल वो कितना resource मतब आपका science and technology कितना जादा enhanced है बोल सकते है वही वैसे ही दूसरा criticism आप बोल सकते हो रिम्लेंड जो है यह एक रीजन अस सच नहीं है in fact क्योंकि रिम्लेंड के भीतर भी तो बहुत सारे कलेश चल रहे है ना बहुत सारे जगड़े चल रहे है है ना आजो आपका Pakistan के उपर जो कर रहे है पाकिसान को एक दम बिल्कुल उसने इतना ज़्यादा लोन दे दिया है और पाकिसान अभी उसके पैर तले दब गया है यह जो चाहिना चाहिए वैसे पाकिसान को यह चड़ा सकता है है राइट तो यह सब कुछ को चीज़े आप कर रिटिसम में भी दिख सकते है बट साथी साथ इसके अप्लीकेशन बे भी तो हम लोग आ जाते है applications क्या है क्या real world में कोई इसका application है तो जी हाँ है कैसे नहीं है इसका पहला application है Alfred Mahan जी ने मतलब concept दिया था debated and debatable zone actually इन्होंने 30 degree parallel और 40 degree parallel के बीच वाला जो regions है ना जिसमें कौकाॉस region देख लो Iran, अमगानसान, पाकिसान, कश्मीर Tabat, Uyghur, उसके बाद आपका जाके Central region देख लो तो ये कुछ-कुछ ऐसे regions है जो क्या काफी ज़्यादा contentious zones में है और जिसके उपर सब का नजर रहता है, आप खुद देखो actually में अगर कोई भी अगानसान में देख लो कितनी destability है पाकिसान में कितनी destability है जहाँ पर काफी ज़्यादा destability है इरान वाला region देखो, कितना ज़्यादा ये destable regions है, है ना stable region तो हम नहीं बोल सकते है ना क्यों यहाँ पर conflict क्यों है क्योंकि ये rimland में है, है ना और वही चीज तो हम लोग बोल रहा है, यहाँ पर conflict है और rimland theory में तो यही बोला गया इसी region के लिए बेसिकली लडाई यगडा होगा है ना, और कही ना कहीं Alfred Mahan जी का जो debated or debatable zone था वो भी यही 30 degree parallel से 40 degree parallel के बीच में ही था तो यह कही ना कहीं हम सही भी बोल सकते हैं जी है ना, अच्छा, यह भी देख लो 40 इसके उपर वाले जो है रश्या का dominance है इस वाले region में इससे नीचे वाले जो है बिटिश का dominance था, right अब क्या है ना, जहां पर भी बिटिशर्स के dominance थे तो वहां पर तो जो बिटिशर्स चाहेंगे, वो चाहेंगे इना, दूसरा ideology नापन पर मतलब यहां पर रश्या का क्योंकि dominance है उपर में, तो obviously रश्या चाहेगा यह पूरा जो region है ना यह पूरा region में Russian ideology फैल जाए, right, और Russian ideology क्या था Communism, है ना, but Britishers वो नहीं चाहते थे, है ना, तो कही ना कहीं यह region, that is Rimland जो theory के आधार पर जो है, काफी ज़्यादा मदत हुआ western world को Communism, जो ideology है, इस regions में रोकने को, है ना, क्योंकि पहले उनको पता चल गया था, that this region will be the bone of contention, so obviously यह लोग चाहते थे, जिससे कम से कम यह हो सके, और क्योंकि यह पूरा region, that is Rimland theory में, यह आपका Indian Ocean regions भी आता है, तो देख लिजएगा, बहुत ज़्यादा activities बर गई है, जीबोती में देखो, USA का military base है, right, China ने भी अपना military base खोला हुआ है, China देख रो आप Indian Ocean region में काफी ज़्यादा active बन रहा है, इंडिया का तो खेर दब-दब महुत ज़्यादा है, right तो यह सब चीज़ा कही ना कही देख रही है that हाँ भाया, यह क्योंकि आपका जाके Rimland region में है, तो कही ना कहीं इस region के उपर ही होर लगी हुई है दुनिया बर के, पीछे, है ना, अभी recent example ही उठागे देख लो, चलो एक current affair ही ले ले लता हूँ, जैसे United States ने, है ना, United States ने Asia Pacific पहले बोलता था ना, यह पूरा डिजन को, यह पूरा Pacific और यह पूरा डिजन को, Asia Pacific, है ना, बट अभी क्या बोला जाता है, Indo-Pacific, है ना जो क्या, of course, China को भी पसंद नहीं है रशा को भी पसंद नहीं है, बट यह USA कड क्यों रही है, क्योंकि USA देख रही है, रशिया से तो हमको खत रहा है, चाइना से तो हमको खत रहा है तो obvious सा बात है, natural ally जो है, इंडिया ही बन रहा है, तो इंडिया को ही भाहो दे, है ना, तो इसलिए इसका नाम चेंज करके इंडो-Pacific अगर लखे तो इंडिया का भी मन अच्छा होगा, और दुनिया भी कही ना कहीं इसको इंडो-Pacific के नाम से जानेगी मतलब दुनिया को कहीं ना कहीं इंडियर्क लिए यह लगेगा, इंडिया का इस रीजन में Rimland Theory के अगेन जैसे पहले ही बोता दे रहा हूं दरस तो इसका जो enhanced version है वो हम लोगों ने मतब जो applied part है वो proper तरीके से हम लोगों ने smart classes में proper तरीके से समझाए गया है जिसका link अगेन आपको नीचे में description में मिल जाएगा so this was all about the discussion that we had for Heartland and Rimland Theory right मिलते हैं आपके साथ कोई next session में एक नए topic के साथ till then bye bye take care and thank you for listening to the whole video